बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ दोस्तों कि ये jazz digit 4g mobile अच्छा है या जो नोकिया में kaios phone आया है, उन दोनों का कंपैरिजन आप लोग के साथ करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिए, बेहतरीन वीडियो होने वाली है और इसमें न्यू न्यू अपडेट्स भी आए हैं, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो को स्किप ना करिए, चलते शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही मौजूद बेल आइकन दबाइए ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वक्त पर मिल सके। दोस्तों आप लोगों को पता भी है कि kaios अभी बहुत सारे फ़ोन लॉन्च हो रहे हैं पाकिस्तान में। jazz digit 4g जब से लॉन्च हुआ है तो बहुत सारे लोग इसको बाई भी कर रहे हैं, क्योंकि ये इसका जो इंटरनेट है वो बहुत बेहतरीन तेज़ है और लोग इसको हॉटस्पॉट के लिए ज़्यादातर ख़रीदते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ से कि इस mobile phone को ख़रीदना अच्छा है या जो नोकिया में आया है kaios वो बेस्ट है। तो मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ कि नोकिया वाला का जो प्राइस है दोस्तों वो है सत्रह हज़ार रुपये kaios phone, और ये वो भी कीपैड फ़ोन है। और ये कीपैड फ़ोन ये मैंने सिर्फ लिया था अठारह सौ रुपये का। तो अब आप ख़ुद देखिए, ख़ुद सोचिए कि ये लेना ज़रूरी है या वो। उसका जो यानी कि जो बॉडी है वगैरह सब कुछ है वो बहुत बेस्ट है, बहुत मज़बूत फ़ोन है वो नोकिया वाला। ये थोड़ा इतना मज़बूत नहीं है इसलिए, लेकिन फिर भी ये बेहतरीन फ़ोन है। अगर आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल करोगे तो ये भी इंशाल्लाह ख़राब नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि आ, वो फ़ोन जो है वो लेना ज़रूरी है या ये वाला। तो अगर आप अपने इस्तेमाल के लिए वो ले रहे हैं तो वो तो फिर ठीक है, लेकिन अगर नहीं है सिर्फ हॉटस्पॉट के लिए तो फिर ये वाला आप ले लो, ये बहुत बेस्ट फ़ोन है। इसमें न्यू फ़ोन भी आया हुआ है jazz digit 4g में, वो है चार हज़ार का। jazz digit 4g energy classic, इस तरह बहुत सारे फ़ोन इसमें लॉन्च हो रहे हैं अभी, और इसमें अभी एंड्रॉयड वाला भी आया हुआ है। तो मैं मुझे तो ख़ुद ये jazz digit वाला पसंद है। अगर आप लोग नोकिया वाला लेते हैं तो वो भी सही है, लेकिन उसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, वो सत्रह हज़ार रुपये का। और ये आपको मार्केट में दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये, और जो न्यू वाला आया है वो आपको चार हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching.